हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे और आपके पौधे भी स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके kalanchoe पे फूल नहीं आ रहे हैं, kalanchoe ka podha अच्छे से grow नहीं कर रहा है, देखिए मेरा kalanchoe का प्लांट कितना गुस्सी और कितने अच्छे से फ्लावरिंग इस पर स्टार्ट हो रही है। और एक आपको मैं एक बात बता देती हूँ, मेरे पास कई सारे kalanchoe के plants हैं जो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। पर एक बात यह है, मैंने एक भी kalanchoe का प्लांट ख़रीदा नहीं है। ये सेकुलेंट वैरायटी का प्लांट होता है, ये एक पत्ती से भी आप इसे grow कर सकते हैं, या आप छोटी सी cutting ले आएँ, कहीं भी जाएं, नर्सरी में जाएं प्लांट शॉपिंग करने तो ले आएँ। तो इस तरह से आप kalanchoe ka podha बिल्कुल free में उगा सकते हैं और ये आपको जनवरी से लेके मार्च अप्रैल तक फ्लावरिंग करता रहेगा आपके पास। और बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है, फ्लावर ना भी आए तो भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है तो आपको एक चीज़ का तो पता ही चल गया होगा कि ज़्यादा पानी की तो ज़रूरत इसे है नहीं, क्योंकि सकुलेंट plants को ज़्यादा पानी की, सकुलेंट और कैक्टस जो होते हैं उन्हें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। और ये शेड लविंग प्लांट है, इसे बिल्कुल गर्मियों में धूप में ना रखें, सर्दियों में तो आप धूप इसे दे सकते हैं, पर गर्मियों में इसे बिल्कुल भी धूप में ना रखें। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ जो मेन आज हमारा टॉपिक है, इसलिए बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करना है, कि एक पॉइंट देखना है। अगर एक एक पॉइंट नहीं देखेंगे तो सही जानकारी नहीं मिलेगी, सही जानकारी नहीं मिलेगी तो आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो इसलिए पूरी वीडियो देखें। तो अगर आपके kalanchoe पे kalanchoe पे फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है? तो सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ आपको अपने kalanchoe के प्लांट। ये भी मैंने cutting से grow किया है। एक छोटी सी cutting मैं लाई थी पिछले साल गर्मियों में, और देखिए उससे मैंने ये grow कर लिया है और एक ये ग्लो grow कर लिया है। एक मेरे पास और kalanchoe का प्लांट है, उसे मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगी, वो भी मैंने एक ही cutting से grow की हैं। ये एक अलग हाइब्रिड वैरायटी का kalanchoe है, ये भी मैं cutting लाई थी। देखिए ये भी मैंने cutting से ही grow किया है। ये हैंगिंग वेस्ट प्लांटर में मैंने लगा रखा है बोतल काट के। आप वेस्ट में भी इन्हें बड़ी आसानी से लगा सकते हैं, सबसे अच्छी बात इनकी यही होती है। एक ये मेरा देसी वैरायटी का kalanchoe है, देखिए इस पर भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो मेरे सारे kalanchoe आ, मतलब फ्लावरिंग करने लगे हैं। तो मैंने इनमें क्या डाला है तो आप देखें, ये मैंने क्या डाल रखा है इसमें। मैंने डाल रखा है इसमें कावडंग कंपोस्ट। मैंने इसमें खोदा नहीं है, मैंने इसमें ऐसे ही काउडंग कंपोस्ट डाल दिया है। क्यों डाल दिया है? क्योंकि इस टाइम मैं अपने प्लांट को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती, तो इसलिए आप भी उसे ज़्यादा डिस्टर्ब ना करें। हल्की सी साइड से मिट्टी हटाएं इस तरह से थोड़ी सी, और इसे इसमें कंपोस्ट इस तरह से डाल के और मिट्टी से दबा दें। बस इतना ही आपको करना है। जब भी पानी देंगे आप तो आपके पौधे को न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिशन मिलते रहेंगे और आपका पौधा अच्छे से grow करता रहेगा। एक चीज़ होती है कैल्शियम। कैल्शियम की सकुलेंट प्लांट को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कभी भी आप, अ, kalanchoe की poting mix बनाएं तो उसमें हमेशा बोन मील ज़रूर ऐड कर लें। अगर आप बोन मील ऐड नहीं कर सकते हैं तो उसे हर तीन मंथ में कैल्शियम आप बुझा हुआ चूना दे सकते हैं मेरी तरह। ये जो चौक आते हैं, अ, जिनसे ब्लैक बोर्ड पे लिखा जाता है, उन चौक का भी यूज़ कर सकते हैं। उन्हें तोड़ के आप उसमें दबा सकते हैं या उसका पाउडर बना के भी इसे दे सकते हैं। तो ये दो चीज़ें अगर आप अपने kalanchoe के प्लांट को हर थ्री मंथ में देते रहेंगे तो आपका kalanchoe का प्लांट बहुत अच्छे से grow होता रहेगा। देखिए मेरे सारे kalanchoe के प्लांट कितने अच्छे से grow हो रहे हैं। देखिए इस पर भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, आप देखें ध्यान से, तो सारे kalanchoe मेरे फ्लावरिंग करने लगे हैं। और एक चीज़ का आपको ख़ास ख्याल रखना है, आपको इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है क्योंकि ये सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है। और पर इसमें एक बात और है, इसे बिल्कुल ड्राई भी नहीं रखना है, हल्की नमी बना के रखना है, नहीं तो ये फ्लावरिंग नहीं करेगा। ज़्यादा पानी देंगे तो फ्लावरिंग नहीं करेगा, कम पानी देंगे तो फ्लावरिंग नहीं करेगा। एक चीज़ आप और इसे दे सकते हैं, वो है यूज़ की हुई चाय की पत्ती। यूज़ की हुई चाय की पत्ती को आप धोकर सुखा लें और फिर अपने plants में दे दें। तो अगर आप ये काम करेंगे अपने प्लांट में जो मैंने बताए हैं, तो आपका जो प्लांट है बहुत ही अच्छे से grow होगा और अच्छे से फ्लावरिंग स्टार्ट कर देगा। तो ये काम आपको एकदम अपने प्लांट में कर देना है और आपका प्लांट पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपका प्लांट फ्लावरिंग स्टार्ट कर देगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.